मुहमत वराल बिल्य वाज़ा दिये आरिये सर मुमिन है आप मतलब था बठू नहीं प्रेजर्ट टाइम लाइन में कब तक मुमिन थे आप अगर दो हजार तेश चला है करोना करोना दो हजार दीज के लास्ट में मैं छोड़ दिया छोड़ दिया मैंने अच्छा उसके पूरा पाच वक्ता और पूरा रोधा रखना और फिर नमाज अपना कॉलेज श्कूल यही सब में रहता था अच्छा कोई सूरा युरा सुना सेते हैं आप जैसे कि हाँ जो नमाज में सबसे पहले तो हम लोग क्या पढ़ते हैं बहुत पहले मैं पढ़ता था था न तो फ इया कना बदू या कनसाइन इही देना सिरातल मुस्तकीम सिरातल वजीना अन अमता अलाइहिं गएरल मव्सूब अलाइहिं वला तौली इसके बाद कोई सूरे पढ़ते हैं फिर पहला सजदा आ जाता है वो मुझे नमास छोड़े हुए इस सुरा पढ़के सुनाओ इसके अलावा इसके बाद क्या करते हैं ये दो सूरा पढ़ने के बाद क्या करते हैं सजदा करते हैं रुकू करते हैं रुकू करते हैं देन सजदा करते हैं दो बार सजदा करते हैं देन वापस आते हैं फिर अलहम पढ़ते हैं फिर कोई दूसरी सूदे पढ़ते हैं फिर रुकू करते हैं फिर सजदा करते हैं और सजदा करने के बाद अगर आपकी दो रिका पास होगे पास होगे बहुत बहुत शुक्री अब बाई के लिए गुलाब बेज़ दो हाँ बाई अब बताओ कि क्या बोलना चाहते आप मैं बोलना यहीं चाह रहा था सर मैंने आज आज ही आपकी वीडियो देखी है मतलब आज ही आपका चैनल जाना एक्चुली इससे पहले मैं जपार हेरेट्रिक्स एक्स मुस्लिम का बहुत बड़ा फैन हूँ बहुत बड़ा मतलब लिटररी उनकी जितनी भी पुरानी वीडि लग या खाली आपकी स्ट्रीम में जॉइन होने के लिए और मैं अब आया हूँ और आप से कुछ बाते करना चाहता हूँ जैसे की जैसे की फॉर एक्जांपल लोग मुझे कहते हैं कि तुम क्या हो तुम अल्ला पर यकीन मैं ही करते हो और तो तुम क्या हो तुम क्यों अगर दो अजार भी आपने छोड़ दिया तो कुछ वजा रही होगी ना जिसी बुनियाद पर आपने छोड़ा देखिये बुनियाद तो बच्पन से ही शुरू हो गई थी क्योंकि मैं आई लव साइंस और मैं इस वक्ष्टी कर रहा हूं और मैं खराब हो जाता है बहुत सी उल्टी सीधी बाते हैं फॉर एक्जामपल हमारे बॉड़ी पे इस पर रिप से निकलता है अकॉर्डिक टू इसलाम आइडम को अल्ला ने सॉयल से बनाया मिट्टी से बनाया लेकिन उनकी वाइफ को बनाने के लिए उनके पस मिट्टी खतम हो तो फिर दीरे दीर हुआ बट फिर 2020 में जब कोरोना आया था सक तो मेरी अच्छली बहुत जादा बढ़ गई थी कोवीट की वज़े से क्योंकि काफी लोगों की देथ हो रही थी तो उसकी वज़े से मेरे ब्रेन में एक डिजीज होती है स्टाटिक डिजीज होई है बहु मतलब पहले तो मेडिसीन दी गई और जाज करवाई गई कुछ नहीं निकला छे मेना इसमें चला गया फिर उसके बाद जानते ही हैं जब कुछ नहीं निकलता तो घरवाले पुराने सोचके हैं तो भूच चीज़ना चुड़ेल परीवरी क्या-क्या उस सब के चकर में मतल जाए बद वो भी मुझे ने मिली तो नियरली गेर साल पार हो गया था मेरी लाइफ का गोल्डन पिलिए था जिस ताम पे मेरे सभी फ्रेंट्स अपनी ग्रेजुएशन कर रहे थे और आगे बढ़ते या रहते हैं लाइफ मैं कोई अधनी कर रहा है कोई फैमिली को सपोर् पिलादा तो मैं पृप्षर्ण पर बिश्वास चोड़ दिया फिर मैंने जितने भी गोड्स हैं पिर वो हिं दू धन के हो गीरिक के हो मितिकल हो या फिक्ष्ण अभी बिए जिसका भी मैंने कभी नाम सुना हूँ रज सारे गोड्स है रोज रिक्वेस्ट की इस वाक जहा लिटरली उसका सिर्फ एक ही दिजन है क्योंकि जब कोई इंसान या कोई बिलेविंग और्गेनिजम मरता है तो गौड कहां होता है क्या वो बैट के पॉपकॉर्ण का मज़ा लेता है पॉपकॉर्ण का में जाधा बोल किया लेकिन यह ठीक है यह आपकी सोच है और आपकी सोच आपके एक्सपीरियंस और आपके परस्पेक्टिव से हो सकती है लेकिन आप यह बताएए कि आप साइन्स के स्टूडेंट रहे हैं या स्टूडेंट है माइक्रो बायोलजी आपने का है तो यह जो मुमिन डॉक्टर लोग जो पढ़ाई करते हैं तो इनके भेजे में नहीं बढ़ता कि भाई हम जो साइन्स पढ़ रहे हैं वो एक अलग डिरेक्शन में जा रहे हैं और कुरान की साइन्स जो है या रसुलुला की जो साइन्स है वो एक अलग डिरेक्शन में जा रही हैं इनके दिमागों पर क्या ताले लग जाते हैं यही तो मैं आपको बताना चाहता हूँ सार एक्चली यह हुआ कि मैं जब भी साइन्स बात करता था इस्टार्डिंग में तो पहले तो जब मुझे बिमारी नहीं हुई तो इतनी प् इतना चैला उंब मैं पिंद आपर मेरे फादर प्रिफामिली ने मुझे अलाव कर दिया है कि मैं जो चाहे वह कर सकता हूं बस किसी से बात नहीं कर सकता उसकी एक ही वज़ा है, अगर मैं यह बात आम पूब्लीक में करूंगा तो लोग आपसे बात यह नहीं करते हैं, डा मतलब एक बार तो मैं अपनी फैमिल से ही डश गया था इवन डारेक्ट डेट त्रेड गला काड देगे जहर जहर के देगे तुम्हारा घर कहा है अड्रेस क्या है तुम यह बताओ वो भी सामने एक बंदा लड़ने के लिए नहीं आएगा मतलब पुरे गयाएंगे और एक इंसान को मार देंगे और अभी भी मेरी मेडिसिन्स चली रही है तो हाँ जैसा आपने कहा कि इनके दिमाग पे ताला लगा होता है ताला नहीं होता सर वो पुरी एक फील पैक होती है और उसको कोई खोल नहीं सकता है नहीं खोल नहीं सकता है ऐसा नहीं है जैसे आपका खुला जैसे मेरा खुला और अभी जो मोमीन हो जाते हैं मतलब मोमीन का मतलब है आप देख सकते हैं आप सुन सकते हैं लेकिन आप बोल नहीं सकते हैं आप देख सकते हैं गलत है जान रहें लेकिन मानेंगे नहीं पॉर एक्जामपल के लिए आपको पता है इसलाम में 72 गूर क्या मैं थोड़ा सा अब्यूजी वर्ड यूज कर सकता हूँ अगर आप अलाउद है हाँ अबिश्वी वर्ड को थोड़े अच्छे अंदाज में बोलिए ताकि आपकी बात भी रह जाए और जादा वो भी नहीं लगे तो इसलाम में में टाइट मेल्स को किया गया है क्योंकि उन्हें बताया गया है कि जैनलेट में उन्हें बातर चूट क्योंकि उस टाइट पे जो मेल्स हुआ करते थे वो फुमील को इतना ज्यादा डॉमिनेंट करते थे कि गुलाम बनाना या पैदा होते ही मार लेना तो बढ़ी रसूल लाला साब ले संचाए अगर में हएन इमेल कर लाँ गा तो आमेटीक सामय कर जांघ। फीमेल कंटल तो बाई, बछे भी थी कंट्रोल और इसस्तरा इसलाम भाहँ बछो का गीम है बहुत बछो का गीम है और मैंने वीडियो सहाब के डिखी हुआ है उन्होंने काफी बताया मैं इस चीज़ को मतलब डिलीड भी नहीं कर सकता, वाधार काड और में 10 की माक्षी, 12 की माक्षीर में, मुझे ये नाम सही नफ रहते है, ने आप चेंज करवा लो नाम, वो मैं तो कोई ना कोई तरीका होगा, आप नाम चेंज करवा लो, इतनी, और सोचो ना के नाम ही नाम गाने छलते हैं तो एक जरूर आता है जिसमें ये 2 में से मेरा एक नाम रहता है, डिकौन तो मेरा तो ठीक है अपना नाम ऐसा कुछ वो नहीं है तो लेकिन आपको पसंद नहीं है तो आप अपना नाम चेंज कर वा लो ठीक है? देखिए एक होता है पसंद एक होता है उससे नीचे हेट और एक होता है डिसकुस्टिंग और इसको सुनने के मेरे दिमाग में रही है, मर्डर, स्लेवरी, चाइल्ड अजाते एक सेकेंड नाम और मेरे कई, मेरा एक दोस्त था, मतलब है, वो भी पहुत बड़ा मौमीन है, मै नहीं नहीं तुम कला तो काफी महिनों तक बात चली, फिर उसके बाद मैंने उसके दिमाग पर अखने के लिए, मैंने उसके कहा कि नहीं यार मैं भटक दिया था, मुझे शैतान ने भटका दिये था, मैं वापस से मौमिन बनना चाहता हूं, तो फिर उसने कहा, अच्छा ह अपनी बात रखी और कॉंग्राचुलेशन के आप तीन साल पहले ही इस जंजाल से बाहर निकले, अपना ख्याल रखिए, और लाइफ जो है, खुल के जीए, और जो भी हमारी मनों कामना रहेगी, कि जो भी आपको प्रॉब्लम है, डिजीस है आपकी, वो जल से जल ठीक हो जारे, बहुत बहुत शुक्रिया से ख़र।